हेलो फ्रेंड्स, आप सबका आपके अपने चैनल Govind Lectures में एक बार फिर से स्वागत है। तो कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और आप सबकी बोर्ड परीक्षा की तैयारी भी अच्छे से चल रही होगी। पिछले कुछ दिनों से क्लासेस नहीं हुई थी, इसके लिए आप सबसे मैं माफ़ी चाहता हूँ। आज की इस क्लास में हम कक्षा 10 हिंदी विषय की परीक्षा जो कि 13 मार्च को होने वाली है, उसके लिए हम आपके हिंदी विषय के पेपर को डिस्कस करेंगे। हमने जो अंग्रेजी विषय का पेपर डिस्कस किया था उसमें से कई सारे प्रश्न आपकी परीक्षा में ऐसे के ऐसे छपे थे। उम्मीद करता हूं इस पेपर से भी कई सारे प्रश्न आपको अपनी बोर्ड परीक्षा में देखने को मिलेंगे। तो आप सभी विद्यार्थियों से रिक्वेस्ट है कि ज़्यादा से ज़्यादा इन प्रश्नों को याद कीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कीजिए ताकि उन सभी तक की जानकारी पहुंच सके। तो हम बात कर रहे हैं माध्यमिक परीक्षा 2024 के कक्षा 10 के हिंदी विषय के पेपर की। तो चलिए क्लास शुरू करते हैं। सबसे पहले खंड अ है, जिसमें कुल 12 आपके अबसद वाले प्रश्न दिए हुए हैं। पहला प्रश्न है कि पंडिताइन शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय कौन सा है? पंडिताइन शब्द में जो प्रत्यय यूज हो रहा है वो आपको बताना है। आप सबको पता है पंडित धन आइन प्रत्यय है, तो यहाँ पर कौन सा प्रत्यय हो जाएगा? आइन प्रत्यय। ये दूसरा है, स्वागत शब्द का सही संधि विच्छेद क्या है? स्वागत शब्द का सही संधि विच्छेद होता है सुधन आगत। क्या होता है? सुधन आगत। तीसरा है, भ्रमर गीत की भाषा कौन सी है? तो ये आप अपनी किताब से देख लेना कि भ्रमर गीत की भाषा कौन सी है। चौथा, फाल्गुन मास में कौन सी ऋतु का आगमन होता है? कौन सी ऋतु? बसंत ऋतु। पांचवा, जयशंकर प्रसाद की रचना कौन सी है? इनमें से कौन सी रचना जयशंकर प्रसाद के द्वारा रचित है? छठा, परशुराम ने शिव धनुष तोड़ने वाले को किसके समान अपना शत्रु बताया है? तो परशुराम ने शिव धनुष तोड़ने वाले को सहस्त्र बाहु की तरह अपना शत्रु बताया है। सातवां, हालदार साहब किच हालदार साहब किस सोच का आदमी है? ये आपको बताना है। तो जो हालदार साहब थे वो किस सोच के आदमी थे, ये आपको अपने अध्याय के अंदर मिल जाएगा, वहां से आप उत्तर देख लें। आठवां, मनु भंडारी का जन्म कहाँ पर हुआ था? आपको उनका जन्म स्थान बताना है। नौवां, यशपाल का जेल में किससे परिचय हुआ? यशपाल जी का जेल के अंदर किससे परिचय हुआ था? दसवां, मानव संस्कृति है, मानव संस्कृति कैसी है ये आपको बताना है। ग्यारहवां, शिव पूजन सहाय को उनके पिताजी क्या कहकर पुकारते थे, वो नाम बताना है। बारहवां, गंगटोक गंतोक का अर्थ क्या होता है? गंतोक का अर्थ होता है ऊंची चोटी। आगे बात करें दूसरा प्रश्न, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। क्या करनी है? रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। जैसे पर्वत, नदी, नगर, पक्षी, फूल आदि उदाहरण कौन सी संज्ञा के हैं?
पर्वत, नदी, नगर, पक्षी, फूल, ये सब कौन सी संज्ञा के हैं? ये सब जातिवाचक संज्ञा के उदाहरण हैं। इसके उदाहरण हैं जातिवाचक संज्ञा के उदाहरण हैं। दूसरा, जो शब्दांश शब्द के आरंभ में जुड़कर उसके अर्थ में परिवर्तन उत्पन्न कर देते हैं वे क्या कहलाते हैं? वे कहलाते हैं उपसर्ग। क्या कहलाते हैं? उपसर्ग। तीसरा, जिस समास में पहला पद संज्ञावाचक होता है वहां कौन सा समास होता है? तो वहां पर द्विगु समास होता है। संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले शब्द क्या कहलाते हैं? वो कहलाते हैं सर्वनाम। संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले शब्द क्या कहलाते हैं? सर्वनाम कहलाते हैं। कर्म के आधार पर क्रिया के कितने भेद होते हैं? दो, सकर्मक और अकर्मक। फिर संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले शब्द क्या कहलाते हैं? सर्वनाम कहलाते हैं। आगे बढ़े, प्रश्न संख्या तीन, निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। देश प्रेम क्या है? प्रेम ही तो है। इस प्रेम का आलंबन क्या है? सारा देश अर्थात मनुष्य, पशु, पक्षी, नाले, वन, पर्वत सहित सारी भूमि। यह प्रेम किस प्रकार का है? यह साहचर्य प्रेम है जिसके मध्य हम रहते हैं, जिन्हें हम बराबर आंखों से देखते हैं, जिनकी बातें बराबर सुनते हैं, जिसका और हमारा हर घड़ी का साथ रहता है, जिनके सानिध्य का हमें अभ्यास हो जाता है, उनके प्रति लोभ या राग हो सकता है। देश प्रेम यदि वास्तव में अंतःकरण का कोई भाव है तो यही हो सकता है। यानी उपयुक्त गद्यांश के अंदर देशभक्ति या देश प्रेम की भावना का वर्णन किया गया है कि देश प्रेम क्या होता है। पहला प्रश्न है, उपयुक्त गद्यांश का उचित शीर्षक क्या है? तो देश प्रेम है। दूसरा है, देश प्रेम शब्द में कौन सा समास है? तो उसका समास विग्रह क्या होगा? देश के प्रति प्रेम या देश के लिए प्रेम, तो यहाँ पर तत्पुरुष समास है। तीसरा, देश प्रेम किस कोटि का माना जाता है? तो देश प्रेम आपके किस कोटि का माना जाता है? तो देश प्रेम अगर हम कोटि की बात करें तो ये कैसा प्रेम है? ये एक साहचर्य प्रेम है। कैसा है? साहचर्यगत प्रेम है। फिर तीसरा, देश प्रेम वास्तव में किस भाव का माना जाता है? तो ये हमेशा अंतःकरण का भाव माना जाता है। फिर सानिध्य से क्या उत्पन्न होता है? तो सानिध्य से क्या उत्पन्न होता है? तो सानिध्य से हमें लोभ या राग प्राप्त हो सकता है। सानिध्य से क्या प्राप्त हो सकता है? लोभ व राग। चौथा है, अपठित काव्यांश को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर दीजिए। देखो, दिवसावसान का समय मेघ में आसमान से उतर रही है, वह संध्या सुंदर परी सी धीरे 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 तिमिरांचल में चल चंचलता का नहीं कही आभास, मधुर मधुर है दोनों उसके उधर, किंतु जरा गंभीर नहीं है उनके हास्य विलास, हंसता तो है केवल एक तारा एक, गूंथा हुआ उन घुंघराले काले काले बालों से हृदय राज्य की रानी का वह करता है अभिषेक। तो यहाँ पर।
प्रश्न है, प्रस्तुत काव्यांश में किस समय का वर्णन है? कौन से समय का वर्णन किया गया है? तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर संध्या समय का वर्णन किया गया है। संध्या सुंदरी किसके समान प्रतीत हो रही है? तो वो एक सुंदर परी के जैसी प्रतीत हो रही है। हंसता है केवल तारा एक, तारा कहाँ पर हंसता है? तो उन घुंघराले काले काले बालों पर, ठीक है, काले काले बालों पर। फिर दिवसावसान का समय पंक्ति के संदर्भ में अवसान का अर्थ क्या है? अवसान का अर्थ है शाम होना। क्या होना? शाम होना अथवा समाप्त होना, दिवस का समाप्त होना, ठीक है, शाम होना नहीं होगा। दिवस अवसान का मतलब होता है समाप्त होना, दिन का समाप्त होना। उपयुक्त काव्यांश का शीर्षक क्या है? क्या लिख सकते हैं? संध्या सुंदरी, ठीक है, क्या लिख सकते हैं? संध्या सुंदरी, या हम कह सकते हैं दिवसावसान। तो आप संध्या सुंदरी उचित रहेगा। संध्या सुंदरी कहाँ से उतर रही है? तो मेघ में आसमान से, ठीक है। आगे बढ़े खंड ब, यहाँ पर आपको लघु उत्तरात्मक प्रश्नों के उत्तर लगभग 40 शब्दों में देने हैं। पांचवा है, उस्ताद बिस्मिल्लाह खां के उस्ताद बिस्मिल्लाह खां की काशी को क्या देन है? छठा, लेखक ने संस्कृति और असंस्कृति किसे कहा है? सातवां, हिरोशिमा पर कविता लिखते समय लेखक की क्या मन स्थिति थी? आठवां, कौन सा सौंदर्य लेखिका के लिए असह्य था? साना साना हाथ जोड़ी पाठ के आधार पर सौंदर्य का वर्णन कीजिए। नौवां, देखो यह गागर रीति, गागर रीति से कवि का क्या अभिप्राय है? दसवां, संगतकार कविता का मूल भाव लिखिए। ग्यारहवां, आंख का तारा मुहावरे का अर्थ एवं वाक्य में प्रयोग कीजिए। आंख का तारा मतलब बहुत ही प्यारा होना, जैसे सुरेश सभी अध्यापकों के आंख का तारा है। आगे बात करें खंड स, निम्नलिखित गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखिए। बार बार सोचते क्या होगा उस कौम का जो अपने देश की खातिर गृह गृहस्थी जवानी जिंदगी सब कुछ होम कर देने वालों पर भी हंसती है और अपने लिए बिकने के मौके ढूंढती है। दुखी हो गए 15 दिन बाद उसी कस्बे से फिर गुजरे। कस्बे में घुसने से पहले ख्याल आया कि कस्बे की दृश्य स्थली में सुभाष की प्रतिमा अवश्य ही प्रतिस्थापित होगी, लेकिन सुभाष की आंखों पर चश्मा नहीं होगा क्योंकि मास्टर बनाना भूल गया और कैप्टन मर गया। सोचो वहां रुकेंगे भी नहीं, पान भी नहीं खाएंगे, मूर्ति की तरफ देखेंगे भी नहीं। तो लेखक दुखी क्यों हो गया? तो यहाँ पर लेखक दुखी किस लिए था? लेखक दुखी इसलिए था कि जब वो कस्बे से होकर गुजरेंगे तो सुभाष जो सुभाष चंद्र बोस थे उनकी मूर्ति तो अवश्य होगी, लेकिन क्या नहीं होगा, लेकिन <clears throat> उनकी आंखों पर चश्मा नहीं होगा।
ठीक, लेखक आज वहां रुकना क्यों नहीं चाहता था? लेखक वहां पर क्यों नहीं रुकना चाहता था? क्योंकि उन्हें पता था कि जब वो कस्बे से होकर गुजरेंगे, है ना, तो वहां पर वो रुकेंगे नहीं, पान भी नहीं खाएंगे और मूर्ति की तरफ देखेंगे नहीं। कारण क्या है कि सुभाष चंद्र बोस की आंखों पर वो चश्मा नहीं होगा। तीसरा, हालदार साहब कितने दिनों बाद कस्बे से गुजरे? लगभग पंद्रह दिन के बाद। सुभाष की मूर्ति की आंखों पर चश्मा क्यों नहीं था? क्योंकि जो मास्टर थे वो बनाना भूल गए थे और कैप्टन की क्या हो गई थी? मृत्यु हो गई थी। अथवा में उस समय तक हमारे परिवार में लड़की के विवाह के लिए अनिवार्य योग्यता थी उम्र में सोलह वर्ष, शिक्षा में मैट्रिक। सन चौवालीस में सुशीला ने वह योग्यता प्राप्त कर ली और शादी करके कोलकाता चले गए। दोनों भाई भी आगे की पढ़ाई के लिए बाहर चले गए। इन लोगों की छत्र छाया हटते ही पहली बार मुझे नए सिरे से अपने वजूद का एहसास हुआ। पिताजी का ध्यान पहली बार मुझ पर केंद्रित हुआ। लड़कियों को जिस उम्र में स्कूली शिक्षा के साथ साथ सुघड़ गृहिणी और कुशल पाक शास्त्री बनाने के नुस्खे सिखाए जाते थे, पिताजी चाहते थे कि मैं रसोई घर से दूर ही रहूं। रसोई को वे भटियार खाना कहते थे और उनके हिसाब से वहां रहना उनकी क्षमता और अपनी प्रतिभा को भट्टी में क्या करना था, झोंकना था। तो पहला प्रश्न है कि लेखिका ने लड़की के विवाह की कौन सी अनिवार्यता अनिवार्य योग्यता बनाई है? तो उम्र सोलह वर्ष और शिक्षा मैट्रिक। दूसरा, सुशीला ने कौन सी योग्यता प्राप्त कर ली थी? तो सुशीला ने अपनी जो मैट्रिक की योग्यता है वो प्राप्त कर ली थी और उसकी उम्र भी कितनी हो गई, सोलह वर्ष से ज्यादा हो गई थी। लेखिका को अपने वजूद का एहसास कब हुआ? लेखिका को अपने वजूद का एहसास कब हुआ वो बताना है। तो जब दोनों भाई उसके आगे की पढ़ाई करने के लिए बाहर चले गए, ठीक है, और सुशीला भी शादी करके कहाँ चली गई, कोलकाता चली गई, तो उस समय लेखिका को अपने वजूद का एहसास हुआ। पिताजी रसोई घर को क्या कहते थे? भटियार खाना कहते थे। तेरहवा, प्रस्तुत पद्यांश को पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। फसल क्या है? और तो कुछ नहीं है वह, नदियों के पानी का जादू है वह, हाथों के स्पर्श की महिमा है, भूरी काली संदली मिट्टी का गुणधर्म है, रूपांतरण है सूरज की किरणों का, सिमटा हुआ संकोच है हवा की थिरकन का। ये आपके सामने पद्यांश है, अब इस पर आधारित प्रश्न है। प्रस्तुत पद्यांश में कवि किसके विषय में कह रहा है? फसल के बारे में। फसल किसके हाथों के स्पर्श की महिमा है? किसान के हाथों के स्पर्श की महिमा है। रूपांतर है सूरज की किरणों का, पंक्ति का आशय क्या है? पंक्ति का आशय है कि एक फसल तभी पकती है जब वो कई महीनों तक सूर्य की रोशनी, हवा, पानी आदि को क्या करती है, आदि को ग्रहण करती है और उस सूर्य के प्रकाश के जरिए ही या उसकी मदद से ही जो छोटा सा पौधा होता है वो धीरे धीरे फसल के अंदर रूपांतरित होता है, उसमें दाने आते हैं और फसल क्या होती है, पक के तैयार होती है। फसल के किन आवश्यक तत्वों का कवि ने पद्यांश में वर्णन किया है? किसका वर्णन किया है? पानी का, हवा का, सूरज की किरणों का, इन सभी का, और किसान के हाथों के स्पर्श यानी महिमा का वर्णन किया है। अथवा में है, बादल गरजो घेर घेर घोर गगन, घारा घर ओ ललित ललित काले घुंघराले, बाल कल्पना के से पाले, विद्युत छवि ऊर में कवि नवजीवन वाले, वज्र छिपा नूतन कविता फिर भर दो बादल गरजो, है ना। तो यहाँ पर प्रस्तुत कविता में बादल की तुलना किससे की गई है? ठीक है, फिर विद्युत किसके हृदय में विद्युत छवि है, कवि को नवजीवन देने वाला क्यों बताया है, और कवि और बादल में क्या समानता बताई गई है। तो बादल की तुलना किससे की गई है यहाँ पर? कवि से। ठीक है, किसके हृदय में विद्युत छवि है? तो कवि के हृदय के अंदर क्या है? विद्युत छवि है। फिर कवि को नवजीवन देने वाला क्यों बताया है? तो जिस तरह बादल वर्षा करके इस धरती को, किसानों को, लोगों को एक नया जीवन प्रदान करते हैं, उसी तरह कवि अपनी भाषा से, अपने शब्दों से लोगों के अंदर चेतना का क्या करता है? प्रसार प्रसार करता है। कवि और बादल में क्या समानता बताई गई है? तो वही आपको लिखना है कि कवि बादल जिस तरह वर्षा करके या पानी पहुंचा के धरती की प्यास बुझाते हैं, लोगों को नया जीवन देने का काम करते हैं, उसी तरह कवि भी ये काम अपनी लेखन या वाणी के जरिए करता है। आगे बात करें, चौदह प्रश्न है आपका कि लेखिका पड़ोस कल्चर विहीन समाज को संकुचित, असहाय एवं असुरक्षित क्यों मानती है? बरथवा में है कि बाल गोविंद भगत के व्यक्तित्व एवं उनकी वेशभूषा को अपने शब्दों में लिखना है। बाल गोविंद भगत के व्यक्तित्व और व्यक्तित्व और आपके वेशभूषा को अपने शब्दों में अंदर लिख के बताना है। पंद्रवा, गोपियों ने अपने वाक्चातुर्य के आधार पर ज्ञानी उद्धव को परास्त कर दिया। गोपियों के वाक्चातुर्य की विशेषताएं लिखनी है। अथवा में आत्मकथ्य कविता में प्रसाद जी ने जिस मार्मिक अभिव्यक्ति के साथ जीवन के अभाव पक्ष एवं यथार्थ का वर्णन किया है उसे अपने शब्दों में लिखना है। खंड द की बात करें, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला के बहुआयामी कर्तृत्व एवं व्यक्तित्व के विषय में लिखना है। अथवा में है, लेखिका मनु भंडारी के व्यक्तित्व एवं कर्तृत्व पर प्रकाश डालिए। सत्तरवा है, नौबत खाने में इबादत पाठ में किसके जीवन चरित्र पर प्रकाश डाला गया है, सविस्तार बताइए। अथवा में माता का अंचल पाठ में बच्चों की जो दुनिया रची गई है वह अपने बचपन की दुनिया से किस तरह भिन्न है यानी अलग है, वो आपको लिखना है। ठीक है।
आगे बात करें प्रश्न संख्या 18 की। निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर आपको क्या लिखना है? निबंध लिखना है। विद्यार्थी जीवन में नैतिक शिक्षा की उपयोगिता, राजस्थान में गहराता जल संकट, साइबर अपराध के बढ़ते कदम और चौथा पर्यावरण प्रदूषण कारण और निवारण। इन चारों में से किसी एक पर आपको निबंध लिखना है। फिर उनतीसवां प्रश्न है, स्वयं को अशोक कुमार मानते हुए अपने प्रिय मित्र को जन्म दिवस के उपलक्ष्य में बधाई पत्र लिखिए। अथवा में स्वयं को राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय सीकर का छात्र मानते हुए अपने प्रधानाचार्य को शैक्षिक भ्रमण का आयोजन करने के लिए प्रार्थना पत्र लिखिए। बीसवा, रेड क्रॉस सोसाइटी की ओर से रक्तदान शिविर का आयोजन किया जा रहा है। इस संबंध में सोसाइटी की ओर से एक विज्ञापन तैयार कीजिए। अथवा में स्वास्थ्य विभाग की ओर से डेंगू रोग के निवारण नियंत्रण हेतु चेतावनी संबंधी एक विज्ञापन 25 से 50 शब्दों में एक विज्ञापन का प्रारूप तैयार कीजिए। तो ये था आपके हिंदी विषय का मॉडल पेपर। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न इसमें दिए गए हैं। इन सभी प्रश्नों को आप बहुत अच्छे से तैयार कर दीजिए। उम्मीद करता हूं इनमें से कई सारे प्रश्न आपकी बोर्ड परीक्षा में जरूर छपेंगे। तो आज के लिए इतना ही। यदि आपको मेरी क्लास और मेहनत पसंद आई है तो फिर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।